Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज मैं बनाने जा रही हूँ ragi biscuit. Ragi biscuit बनाऊंगी बिना चीनी के, बिना अंडे के, बिना ईस्ट के, और कढ़ाई में भी बनाऊंगी, माइक्रोवेव में भी बनाऊंगी। तो कैसे बनते हैं आप वीडियो को लास्ट तक देखें। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। आपने अभी तक मेरा चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि हर एक वीडियो आप तक पहुंच सके और आप उसका फ़ायदा उठा सकें। तो फटाफट से recipe शुरू कर देते हैं। एक बाउल लेंगे और कोई भी मेजरिंग कप ले लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक मेजरिंग कप लिया है जिसमें देसी घी लिया है। देसी घी जैसा आपके पास है वैसा ही लें, उसको गर्म ना करें, रूम टेम्परेचर वाला देसी घी हो। और साथ ही साथ ऐड करेंगे गुड़ का पाउडर, जिसको शक्कर भी कहते हैं और जैगरी पाउडर भी कहते हैं। तो इसको अच्छे से मिक्स करेंगे हम। आप कोई भी हैंड ब्लेंडर या फिर आप स्पून का भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे विस्कर का यूज़ किया है, अगर आपके पास विस्कर नहीं है तो आप हैंड ब्लेंडर या स्पून का भी यूज़ कर सकते हैं। हमें इसको दोनों चीज़ों को तब तक मिक्स करना है तब तक ये अच्छे से मिक्स ना हो जाए और एकदम मक्खन जैसी कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। तो आप देख रहे होंगे कि कितना कलर चेंज हो गया। तो अब इस स्टेज पे आके हम क्या करेंगे, इसमें दूध ऐड कर रहे हैं। तो मैंने दो चम्मच इसमें दूध ऐड किया है और ये बिल्कुल मक्खन जैसी कंसिस्टेंसी में आ गया है। तो अब ऐड करेंगे हम इसमें रागी का आटा। रागी का आटा मार्केट में बड़ी ही आसानी से मिल जाता है, आप कोई भी किराना शॉप से ले सकते हैं। तो रागी का आटा छान लेंगे छन्नी में, साथ ही साथ मैं थोड़ा सा इसमें गेहूं का आटा यूज़ कर रही हूँ। तो एक बड़ा चम्मच ये गेहूं का आटा है। गेहूं का आटा इसलिए यूज़ होता है बाइंडिंग के लिए, ताकि इसकी बाइंडिंग अच्छी हो सके। अब साथ ही मैंने ऐड किया है इसमें हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा और एक टीस्पून बेकिंग पाउडर। याद रहे कि जो सोडा है वो कम यूज़ करना है और बेकिंग पाउडर पूरा एक स्पून यूज़ करना है। थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर रही हूँ नमक। नमक बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना है, सिर्फ दो पिंच में इसमें ऐड कर रही हूँ नमक। अगर आपके पास वनीला एसेंस है, अगर आप उसका टेस्ट पसंद करते हैं तो आप दो ड्रॉप इसमें वनीला एसेंस ऐड कर लें, तो उससे भी काफ़ी अच्छा टेस्ट आ जाता है। अगर आपको ड्राई फ्रूट भी पसंद है बिस्किट में तो आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं, वो बहुत ही अच्छे लगते हैं। लेकिन मुझे पसंद नहीं है, मेरी फैमिली में किसी को पसंद नहीं है बिस्किट में ड्राई फ्रूट्स, तो मैंने इसलिए इसमें ऐड नहीं किए हैं। अगर आपको इलायची फ्लेवर भी पसंद है तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, इसमें बहुत ही अच्छे लगते हैं। तो अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। अब हैंड की हेल्प लेंगे और इसको हम डो जैसी कंसिस्टेंसी बना लेंगे। तो मैंने इसकी डो जैसी कंसिस्टेंसी बना ली है और अब मैं इससे बिस्किट बना करके तैयार करूँगी। तो मैं बिस्किट बना रही हूँ छोटे छोटे बिस्किट, जिस शेप में आपको चाहिए आप उस शेप में बना सकते हैं। तो मैं छोटी शेप में बना रही हूँ और मैं ये इडली स्टैंड में बनाऊँगी कढ़ाई में रख करके। तो मैंने क्या किया है, एक इडली स्टैंड को दो तीन ड्रॉप घी लगा करके अच्छे से ग्रीस कर लिया है। तो आप भी क्या करेंगे, अगर आपके पास इडली स्टैंड नहीं है तो आप प्लेट में भी बना सकते हैं। कोई भी जाली स्टैंड रखें कढ़ाई में और उसके ऊपर इडली स्टैंड प्लेट लगा दें। तो मैं इडली स्टैंड में बना रही हूँ, मुझे जाली स्टैंड की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो मेरे बिस्किट बन करके तैयार हैं और कढ़ाई मैंने पहले ही गैस पे रख दी है प्री हीट होने के लिए। तो अच्छे से हीट हो गई है, प्री हीट हो गई है कढ़ाई और अब इसमें सेट कर देती हूँ मैं ये इडली स्टैंड बिस्किट वाला, जिसमें मैंने बिस्किट बना करके रखे हैं। तो ढक देंगे और 10 मिनट बाद हम इसको चेक करेंगे। करना क्या है, 10 मिनट बाद जो नीचे वाला स्टैंड है उसको ऊपर रखना है और ऊपर वाले को नीचे रखना है। तो मैं वही प्रोसेस करने जा रही हूँ। जो नीचे वाला स्टैंड है मैंने ऊपर कर दिया है, ऊपर वाला नीचे कर दिया है। 10 मिनट के लिए हम इसको फिर से ढकेंगे और 10 मिनट तक फिर से इसको बेक करेंगे। पूरा हमें 20 से 25 मिनट का समय लग जाता है। कई बार क्या होता है कि 20 मिनट में बिस्किट बेक अच्छे से नहीं हो पाते हैं, वो सॉफ्ट रह जाते हैं। तो आप उस गलती को ना करें। अच्छे से जब इसका कलर चेंज हो जाए, हल्का सा ब्राउन कलर आ जाए बिस्किट पे, तब उस स्टेज में आपको गैस को बंद करना है। तो मैं इसको 10 मिनट के लिए फिर से बेक होने के लिए रख देती हूँ। तो 20 मिनट हो गए हैं पूरे, चेक कर लेते हैं बिस्किट को। तो बिस्किट हमारे अच्छे से तैयार हो गए हैं। तो अब इनको हम ठंडा होने देंगे। तो अभी ठंडा होने के लिए एक साइड रख देंगे। तब तक मैं क्या करूँगी कि जो माइक्रोवेव में बिस्किट बनाएंगे वो कैसे बनाने हैं, तो मैंने ये प्लेट तैयार कर ली है माइक्रोवेव की, बिस्किट रख लिए हैं। माइक्रोवेव को मैंने पाँच मिनट के लिए कन्वेक्शन मोड पे प्री हीट कर लिया 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे। तो हमारा माइक्रोवेव अच्छे से प्री हीट हो गया है और अब हम प्लेट रखेंगे। प्लेट रखने के बाद 10 मिनट के लिए अच्छे से बिस्किट को बेक करेंगे। तो 10 मिनट तक हमें वेट करना है। 10 मिनट के बाद हम ट्रे को निकाल लेंगे माइक्रोवेव बंद करके। तो बहुत ही अच्छे आप देख रहे होंगे कि आपको भी दिख रहे होंगे स्क्रीन पे कि बिस्किट कितने अच्छे बन रहे हैं, बहुत ही अच्छे तैयार होते हैं बिस्किट बनकर के। दोनों तरीके से आप बना सकते हैं, आसानी से बन जाते हैं, बहुत ज़्यादा झंझट नहीं है। तो ये बिस्किट सारे हमारे तैयार हो गए हैं और बहुत ही अच्छे बिस्किट बन के तैयार हुए हैं। तो आप भी बनाइए, खाइए और अपनी फैमिली फ्रेंड को भी खिलाइए। बहुत ही अच्छे बनते हैं। चाय के साथ कोई भी घर पे आ रहा है आप उसको भी रख सकते हैं खाने के लिए, बच्चों को भी खिला सकते हैं। बहुत ही बढ़िया बन करके तैयार होते हैं। तो बनाइए, खाइए और अपना एक्सपीरियंस मेरे चैनल पर कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिए। अगर इस recipe से जुड़ा कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप मेरे चैनल पर शेयर कर सकते हैं, उसका आंसर आपको ज़रूर मिलेगा। एक बार फिर मिलते हैं ऐसी ही एक न्यू वीडियो के साथ। Thanks for watching the video. Bye bye.